नमस्कार विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर Manak Jain एसपीसी राजकीय महाविद्यालय अजमेर। आज हम संगम युग की आर्थिक स्थिति कैसी थी इसका अध्ययन करेंगे। अभी तक हमने सामाजिक और राजनीतिक स्थिति तथा विभिन्न संगम राज्य चेर, चोल, पांड्य आदि का <coughs> विस्तृत अध्ययन किया। आर्थिक स्थिति, संगम युगीन आर्थिक जीवन के विभिन्न पक्षों पर प्रकाश डालने वाले साधन से संगम साहित्य के अतिरिक्त प्लिनी प्रथम शताब्दी, पेरिपल्स प्रथम शताब्दी, टालमी दूसरी शताब्दी के विवरण सुदूर दक्षिण के अनेक स्थानों पर मिले। रोमन सम्राटों के सोने के सिक्के तथा रोम के मृदभांड व आरिकमेडु से प्राप्त हुए रोमन व्यापारियों की एक बस्ती के अवशेष प्रमुख है। संगम साहित्य में तात्कालिक सुदूर दक्षिण भारत की आर्थिक दृष्टि से बहुत संपन्न बताया गया है। इसकी पुष्टि पुरातत्व संबंधी खोजों और परवर्ती साहित्य ग्रंथों से होती है। भूमि के प्रकार के अनुसार अर्थव्यवस्था तथा जीवन निर्वाह के साधनों में भी अंतर थे। पहाड़ी व वन्य प्रदेशों के शिकार व वन संपदा पर आधारित शिल्पों, उद्योगों की प्रमुखता थी। चारागाही क्षेत्रों में पशुपालन, शुष्क प्रदेशों में लूटमार तथा पशुओं का अपहरण, कृषि व उपजाऊ मैदानी क्षेत्रों में कृषि व समुद्र तटीय भूभागों में नमक निर्माण व मत्स्य पालन प्रमुख केंद्र प्रमुख व्यवसाय और उद्योग थे। कृषि के संबंध में संगम काल में कुरल के रचनाकार तिरुवल्लूर के अनुसार एक कृषक को आलस्य का सर्वथा परित्याग कर खेतों में जुताई, खाद का प्रयोग, बुआई, पौध लगाना, सिंचाई, फसल की रक्षा, ये सभी कार्य बड़ी लगन और सतर्कता के साथ करने चाहिए। तमिल देश की उपजाऊ भूमि एक वेली क्षेत्र में हजारों कलम धान के उत्पादन होने की बात भी कही है। धान तमिल क्षेत्र का प्रमुख उत्पादन व खाद्य था। ज्वार, बाजरा, रागी, गन्ना, केला, कपास, नारियल आदि महत्वपूर्ण फसलें थीं। नदियों में पानी की उपलब्धता के बावजूद सिंचाई के लिए वर्षा तथा कृत्रिम साधनों पर निर्भरता कम ही थी। करिकल चोल ने सिंचाई के लिए तड़ागों व नहरों के अतिरिक्त कावेरी पत्तन में एक विशाल बांध बनवाया था। संगम साहित्य में तमिल देश के अन्य शासकों द्वारा सिंचाई की सुविधा बढ़ाने के लिए किए गए कार्यों का ब्यौरा नहीं मिलता है। शिल्प, उद्योग और व्यवसाय कैसा था? तमिल देश में धातु उद्योग काफी विकसित था। अरिकमेड व उरेयूर में किए गए उत्खननों में सोने, चांदी, तांबे, का, कांसे के आभूषण प्राप्त होते हैं। काष्ठ उद्योग भी महत्वपूर्ण था। आहनानूर, पन्नानूर व शिल्पाधिकारम में कई आकार प्रकार के जहाजों के विवरण हैं। समुद्र तटीय क्षेत्रों में मत्स्य पालन, नमक निर्माण का मुक्ता, शंख, सीप एवं घोघे से विविध वस्तुएँ बनाने के शिल्प निर्वहन में के प्रमुख साधन थे। संगम युग का प्रसिद्ध ब्राह्मण कवि नक्कीर शंख व सीपी से चूड़ियाँ बनाकर बेचता था। सन की प्रथम शताब्दी की आरंभिक सदियों तक भारत में शिल्पियों, व्यवसायों के श्रेणी संगठन काफ़ी विकसित रूप प्राप्त कर चुके थे, परंतु संगम साहित्य में इसका उल्लेख नहीं मिलता है। विद्यार्थियों, संगम काल में व्यापार विशेष रूप से विदेशी व्यापार में अभूतपूर्व वृद्धि हुई। विदेशी व्यापार में सर्वाधिक भागीदारी चोल, पांड्य व चेर राज्यों की थी। उनके बाद दक्षिण में सातवाहनों की थी। पेरिप्लस के विवरण के अनुसार समुद्री व्यापार पर राज्य का नियंत्रण होता था। चेर शासक नेडुजीरल के विषय में उल्लेखित है कि उसने कडम्बुओं कदम का दमन किया। वे ये दस्यु समुद्री दस्यु थे जो भारतीय और विदेशी व्यापारियों को लूटते थे और उन्हें प्रताड़ित भी करते थे। मदुरा और पुहार जैसे बड़े बड़े नगरों में दो प्रकार के बाजार थे, सुबह लगने वाले बाजार और सायंकाल लगने वाले बाजार। तात्कालीन साहित्य में मदुरै नगर के बाजारों का विशेष विवरण मिलता है। क्रय विक्रय की वस्तुओं में स्थानीय व बाहर से आयातित ऊनी और रेशमी वस्त्र, सोने के आभूषण, चूड़ियाँ, कांसे, तांबे, हाथी दांत से बनाई गई वस्तुएँ, सुगंधित अग्राग जड़ाऊ वस्तुएँ, फैंसी विग, धान व अन्य अनाज, सब्जियाँ, दूध, फल, घी, फूल, काली मिर्च व गरम मसाले, अगरू एवं चंदन की लकड़ी के विवरण मिलते हैं। मदुरा उत्कृष्ट मोतियों के उत्पादन और व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र था। नेडी नेलकिड और मुजिरिस के बाजारों में काली मिर्च के अतिरिक्त पारदर्शी पत्थर, हीरे व नीलम का भी व्यापार होता था। संगम साहित्य से हमें ज्ञात होता है कि जावा, सुमात्रा, वर्मा, थाईलैंड आदि से दक्षिण भारत के व्यापारिक संबंध थे। हाल ही में दक्षिण पूर्वी एशिया से मिले पुरातात्विक साक्ष्य इस बात का संकेत देते हैं कि इसके साथ दक्षिण भारत में होने वाले व्यापार में प्रथम से पाँचवीं शताब्दी के बीच की कालावधि में निरंतर वृद्धि होती गई। इस व्यापार के प्रमुख भागीदार भारत के पश्चिमी तथा दक्षिणी समुद्र तटीय क्षेत्र में व्यापारियों की थी।
अष्टपद संग्रह से ज्ञात होता है कि यवन व्यापारी अपने व्यापारिक जहाजों की रक्षा के लिए अपने साथ कुछ रक्षक ले जाते थे। इससे ये अनुमान लगाया जा सकता है कि सुदूर दक्षिण के सरदार तमिल देश के बंदरगाहों, अन्य व्यापारिक केंद्रों, विदेशी व्यापारियों की लूटमार से रक्षा नहीं कर पाते थे। मुजरिस के बंदरगाह में यवन व्यापारियों ने अपनी सुरक्षा टुकड़ियाँ तैनात की, जो ये संकेत देती है कि तमिल देश के शासकों की आंतरिक और विदेशी व्यापार की उन्नति में इससे नियमित नियंत्रित करने में शायद बहुत प्रभावी भूमिका या भागीदारी नहीं थी। इस प्रकार हम देखते हैं कि दक्षिण में जो व्यापार होता था वह समुद्र तट होने के कारण बंदरगाहों से होता था। उक्त बंदरगाहों में कावेरी पट्टम पूर्वी दक्षिणी पूर्वी समुद्री तट का सबसे बड़ा बंदरगाह था। मुजरिस बंदरगाह पर यवन लोग जहाजों से सोना लेकर पहुँचते थे, काली मिर्च और दुर्लभ वस्तुओं को लेकर वापस लौटते थे। कविताओं में पांड्य देश के शलियूर और चेर देश के बंदर नगर में अत्यंत महत्वपूर्ण बंदरगाह बताया है। कविताओं में इन विवरणों विवरणों का यूनानी रोमन लेखकों और पुरातात्विक साक्ष्यों से समर्थन होता है। संगम साहित्य में तात्कालिक व्यापारिक गतिविधियों का व्यापक चित्रण मिलता है। इस प्रकार मदुरा के बारे में भी इस युग के साहित्य में प्रचुर विवरण है। ये विवरण इस नगर को प्रमुख व्यापारिक केंद्र के रूप में चित्रित करते हैं। मदुरा के वैभव की कहानी तात्कालिक साहित्य में अंकित है। इति नमस्कार।